दोस्तों कलोज टीवी पर अपने छटे सीजन के साथ प्रसालत हो रहा नागिन शो दर्शकों को खूब एंटिटेन कर रहा है शो में हर बार की तरह दर्शकों को काफी दल्चस्प कहानी देखने को मिल रही है इसी के साथ ही इस बार अपनी जोडी से दर्शकों को एंटिटेन कर रहे है अभीनेता, सिंबानाकपाल और तीजोस्वी प्रकाश जिन में आमें खूबसूरत कैमिस्ट्री देखने को मिलती है तभी तो बहुत कम समय में ही ये जोडी दर्शकों की फेवरेट बन चुकी है जिने हर कोई मेट फॉर इचुदर मानता है लेकिन दोस्तों किया आप जानते हैं, जोहां रिशब गुजराल के करदार में अभीनेता, सिंबानाकपाल की जोड़ी अभी नेतरी तीजोस्वी प्रकाश के साथ सबसे बेस्च मानी जाती है तो हैं इनके अलावा भी एक ऐसी अभी नेत्री है जिनके साथ अभी नेता सिंबा नाकपल अपनी कैमिस्ट्री से हर किसी को फैन बना चुके है जी हां तो आखिरकार कौन सी है वो अभी नेत्री आईए जौनते हैं पर उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूले नागिन सिक्स में रिशब और प्रथा के करदार को निभाने वाली तेजस्वी प्रकाश और सिंबा नाकपल ने अपनी जोडी से दर्शकों को कम समय में ही काफी दिवाना बना लिया है शो में जोहां हमें इन दोनों के बीच में कभी प्यार तो कभी तकरार वारा रिश्टा देखने को मिलता है तो है real life में भी इन दोनों के बीच काफी अच्छी understanding है जिसकी वज़ों से ही ये परदे पर अपनी जोड़ी को अच्छे से पेश कर पाते है और यही वज़ों है कि आज सिंबानाकपाल के साथ अगर दर्शक किसी को सबसे जादा देखना पसंद करते है तो वो है तेजस्वी प्रकाश पर बता दे सिंबानाकपाल के साथ तेजस्वी प्रकाश के अलावा भी एक और अभी नेतरी की जोड़ी काफी जादा पसंद की जाती है जी हाँ बात करें उस अभी नेतरी की तो वो अभी नेतरी है जिग्यासा सेंग जी या दरاصल आपको बतादे तेजस्वी के साथ इस शो़ में काम करने से पहले सिम्बा नाकपार जिग्यासा सिंगे साथ शक्ति अस्त प्यार के हिसास के सीْरियल में नखर आ चुके है जो इन्हों ने शो़ में विराट की करदार को निपाया था और इसी वज़ों से इन दोनों का यही प्यार और एक दूसरी के साथ खूपसुरत बॉंड दर्शकों का दल जीत ले गया जिसकी वज़े से दर्शकों ने इनकी इस जोडी पर भी खूप प्यार बरसाया और इनी दोनों की जोडी को भी बैस जोडी में शुमार करते हैं वेल दोस्तों आपको सिंबान अकपाल की जोडी इनमें से किस अभी नेत्री के साथ सबसे ज़दा बैस लगती है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताए साथ ही टीवी इंडाउस्ट्री से जोडी आजी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले